नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। Welcome back to my YouTube channel Arup Kumar Giri. तो देखिए दोस्तों, जितने भी यहाँ पर SSC MTS 2022 के कैंडिडेट्स हैं, जिन्होंने अपना ऑफिशियल आंसर की यहाँ पर चेक कर लिया है और अपने मार्क्स को इवेल्युएट कर लिया है, आप सभी के लिए आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला, काफ़ी शॉर्ट एंड इन्फॉर्मेटिव रहेगा आपके एग्जाम रिजल्ट के रिगार्डिंग, साथ ही साथ आपके नॉर्मलाइजेशन एंड आपके रैंक्स के रिगार्डिंग भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है आज का ये वीडियो। काफ़ी सारी जानकारियाँ आज के इस वीडियो में आप लोगों को देने वाला हूँ, इसलिए वीडियो कहीं भी स्किप मत कीजिएगा, कंप्लीट देखिएगा। और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फटाफट जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहाँ पर शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, जितने भी यहाँ पर SSC MTS 2022 के कैंडिडेट्स हैं, जो लोगों ने अपना यहाँ पर ऑफिशियल आंसर की चेक कर लिया और मार्क्स भी कैलकुलेट कर लिए हैं, आप सभी कैंडिडेट्स के लिए मैंने सारे डिटेल्स अपने चैनल पर अपलोड कर दिए हैं, चाहे वो कट ऑफ के रिगार्डिंग हो, चाहे वो सेशन वन के रिगार्डिंग हो, सारे डिटेल्स जो है यहाँ पर मैंने आप लोगों को बता दिया है कि क्या रहने वाला है, डिटेल्ड वाइज एनालिसिस करके आपको समझाया है। इसलिए जिन्होंने अभी तक मेरा एनालिसिस नहीं देखा है वो जाकर मेरे चैनल पर आप देख सकते हो। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, काफ़ी कैंडिडेट्स का मेरे पास बहुत सारे different different types of queries यहाँ पर क्रिएट हो रहे हैं, उन सभी चीज़ों को हम आज के इस वीडियो में डील करने वाले हैं। ठीक है, एक एक करके हम लोग देखेंगे आज के इस वीडियो में। जैसे सबसे पहला जो क्वेरी, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेरीज आप सभी के तरफ से मेरे पास आ रहा है कि सर SSC MTS 2022 का जो ऑफिशियल रिजल्ट है वो कब तक आ सकता है। तो देखिए दोस्तों, काफ़ी कैंडिडेट्स का क्वेरी है कि सर जो रिजल्ट आएगा वो क्या फाइनल रिजल्ट होगा या फिर आ, कुछ यहाँ पे चेंजेस होंगे। तो देखिए, सबसे पहले मैं क्लियर कर दूँ आप लोग को कि जो रिजल्ट आएगा वो फाइनल रिजल्ट नहीं होने वाला बिल्कुल भी। यहाँ पर जो रिजल्ट आएगा वो सेशन वाइज यानी पार्ट वाइज रिजल्ट आएगा, यानी कि एमटीएस और आपका हवलदार का अलग अलग रिजल्ट आएगा, दो डिफरेंट रिजल्ट आने वाले हैं। ठीक है, और इन दो डिफरेंट रिजल्ट में से आपके जो है पच्चीस सौ कैंडिडेट्स ऐसे होंगे जिनको कॉमनली यहाँ पर जो दोनों रिजल्ट में हो सकता है मे बी कॉमन हो और अनकॉमन भी हो सकते हैं, उन 2500 कैंडिडेट्स को यहाँ पर जो है आगे हवलदार के प्रोसेस यानी कि फिजिकल के लिए और जो आपका मेजरमेंट होता है उन सभी चीज़ों के लिए क्वालिफाई करवाया जाएगा। ठीक है, और उन प्रोसेस को कंप्लीट करवाने के बाद जो है आप लोग का यहाँ पे एक कॉमन फाइनल मेरिट यहाँ पर लगेगी आपके रिजल्ट के रिगार्डिंग। ठीक है, और जो आप क्वेश्चन है रिजल्ट कब तक आ सकता है, तो देखिए ये जो आपका रिजल्ट है यानी कि पहला जो सेशन वन का रिजल्ट है यानी कि आपका जिसमें कैंडिडेट्स क्वालिफाई करेंगे आपके हवलदार के फिजिकल मेजरमेंट और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट के लिए, वो रिजल्ट आपका आप उम्मीद कर सकते हो अगस्त के 20 तारीख तक जो है आपका रिजल्ट यहाँ पर दे दिया जाएगा। यानी कि आप बोल सकते हो मिड अगस्त से लेकर लास्ट अगस्त के बीच में आपका जो है रिजल्ट आ जाएगा बिल्कुल, क्योंकि आपको पता है कि सितंबर में इन लोगों को फाइनल रिजल्ट भी यहाँ पर पब्लिश करना है। तो सितंबर में फाइनल रिजल्ट पब्लिश करने के लिए, फाइनल मेरिट लिस्ट देने के लिए आपको पहले ही ये जो रिजल्ट है वो आप लोगों को दे, दे देना पड़ेगा। तो आप लोग उम्मीद कर सकते हो अगस्त के मिड से लेकर अगस्त के लास्ट तक जो है आपका यहाँ पर फर्स्ट पार्ट का रिजल्ट यहाँ पर प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। ठीक है, अब बात कर लेते हैं सेशन वन का। देखिए दोस्तों, सोशल मीडिया में महाभारत छिड़ गया है कि सेशन वन का कट ऑफ लेके आप लोग काफ़ी लड़ रहे हैं आपस में। एक पक्ष बोल रहा है सेशन वन का कट ऑफ नहीं होगा, एक पक्ष बोल रहा है सेशन वन का कट ऑफ होगा। दोनों आपस में जो है लड़ रहे हैं कि भाई क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता। दोनों एक दूसरे को प्रूफ दिखा रहे हैं कि भाई यहाँ देखो ये लिखा हुआ है, वहाँ देखो कटिंग्स दिखा रहे, पेपर कटिंग्स, नोटिफिकेशन कटिंग्स दिखा रहे एक दूसरे को। देखिए मैंने पिछले वीडियो में भी आप लोगों को बता दिया था और इस भी वीडियो में मैं एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ, सेशन वन का कट ऑफ यहाँ पे आएगा दोस्तों। ठीक है, वो कम हो बेसी हो लेकिन सेशन वन का कट ऑफ यहाँ पर आने वाला है। मैंने पहले भी आपको क्लियर कर दिया था। नोटिफिकेशन आप चेक कर लेना अच्छे से, वहां पे डिटेल वाइज है। सिंपली मैंने आपको एक फैक्ट बताया था, आप लॉजिक समझो ना।
बाईस लाख यहाँ पर कैंडिडेट्स है, अटेंडेंस है, ठीक है। कैंडिडेट्स उनको सिलेक्ट करना मात्र साढ़े बारह हज़ार, ठीक है। अब बाईस लाख में से साढ़े बारह हज़ार का जो फिल्टर है वो लोग कैसे करेंगे, मेरे को ये बताइए। अगर वो अगर सेशन वन का कट ऑफ नहीं रखेंगे ना तो आप ये मानकर चलो कि सेशन टू का कट ऑफ बहुत हाई जाने वाला है, फिर वही कंपटीशन आपका क्रिएट होगा, फिर ये साढ़े बारह हज़ार वैकेंसी होने का कोई फायदा नहीं है और कैंडिडेट्स को कोई बेनिफिट यहाँ पर नहीं मिलने वाला। तो सिंपल सी बात है, सेशन वन की कट ऑफ यहाँ पर लगने वाली है, ठीक है। हाँ, कितनी लग सकती है वो मैंने आपको डिटेल्स अपने वीडियो में बता दिया था और इस वीडियो में बता देता हूँ कि अराउंड नाइन्टी आप समझ के चलो कि यूआर की कट ऑफ रहने वाली है, उससे थोड़ा थोड़ा आप डिक्रीज कर दोगे तो अदर कैटेगरीज की भी कट ऑफ निकल जाएगी। बट ये अब प्योरिटी है कि सेशन वन का कट ऑफ आएगा ही आएगा। और दूसरा पॉइंट है, आप लोग बेसिक नॉलेज ये लगाओ, ठीक है। बहुत सारे कैंडिडेट्स मुझे कमेंट बोलेंगे सर नहीं आएगा, आप हम लोग के अगेंस्ट है। देखिए मैं अगेंस्ट किसी के नहीं हूँ, ठीक है, ये आपके लिए बेनिफिट है। जिन लोगों ने सेशन वन में अच्छा मेहनत किया, अच्छे स्कोर किए हैं, आप उन लोग से जाकर पूछो, उन लोगों को कोई टेंशन नहीं है, वो लोग बिंदास है। तो आप लोग को भी ये शुरू में सोच कर रखना चाहिए था कि अगर हम लोग सेशन वन, क्योंकि पेपर काफी ईजी था सेशन वन का, मैथ और रीजनिंग मोस्ट प्रोबेबली सारे कैंडिडेट्स ने कहा कि सर पेपर बहुत ईजी था, तो आप लोगों को स्कोर कर लेना चाहिए था, जिस वजह से क्या होता अभी आप लोगों को प्रॉब्लम फेस करना नहीं पड़ता। तो इसलिए सेशन वन का कट ऑफ तो आएगा दोस्तों, वो छत्तीस नंबर में कुछ नहीं होने वाला, वो छत्तीस नंबर एक नॉर्मल क्वालिफाइंग है, बाकी जो आपका यहाँ पर रहेगा वो आगे एक प्रॉपर कट ऑफ निकलेगा। उसके बाद जो है कुछ कैंडिडेट्स को यहाँ पर हो सकता है eight times ten times candidates को यहाँ पर क्वालिफाई करवाया जाएगा आपका सेशन टू के लिए। तो ये आप श्योर रहो कि सेशन वन का कट ऑफ यहाँ पर आने वाला है। और अब बात कर लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट जो आपका है यहाँ पर कि भाई रैंक आईक्यू क्या झमेला चल रहा है। कैंडिडेट्स काफ़ी कह रहे हैं, मेरे पास काफ़ी क्वेरीज आ रहे हैं सर रैंक आईक्यू पे कितना ट्रस्ट करें, ये बार बार ये इसके जो स्टैट्स है वो क्यों चेंज हो रहा है, कभी रैंक बढ़ जा रहा है कभी रैंक घट जा रहा है। काफ़ी कैंडिडेट्स को रैंक आईक्यू ने रिमूव कर दिया, काफ़ी कैंडिडेट्स को फिर रैंक आईक्यू अभी सिक्सटीन थाउजेंड का एक क्या केस चल रहा है। तो देखिए मैंने रैंक आईक्यू को डिटेल्स चेक किया, सारे एनालिसिस को अच्छे से यहाँ पर डिटेल वाइज यहाँ पर चेक किया है। तो देखिए शुरू में थाउजेंड टोटल आप लोग मानकर चलो कि जितने भी रजिस्ट्रेशन हुआ है, अगर आप लोग चेक कर सकते हो अभी रैंक आईक्यू में 86,000 समथिंग के आसपास में यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हुआ रैंक आईक्यू में, ठीक है, जिसमें से 17,000 कैंडिडेट्स ऐसे हैं, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, 86,000 में से 17,000 कैंडिडेट्स ऐसे थे जिनके रैंक आईक्यू ने यहाँ पर मार्क्स को कैलकुलेट करने में या इवेल्युएट करने में मिस्टेक किया है। क्या मिस्टेक किया है कि सेवनटीन थाउजेंड में पूरा नहीं बोलूंगा, सेवनटीन थाउजेंड में से मोस्ट प्रोबेबली कुछ कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनके रैंक आईक्यू ने यहाँ पर दोनों सेशन के मार्क्स इवेल्युएट कर दिए थे, मतलब ऐड कर दिए थे, लेकिन करना तो आपको सिर्फ सेशन टू का था। तो अगर दोनों सेशन के मार्क्स यहाँ पर ऐड कर दिए थे, जिसकी वजह से क्या हुआ, रैंक में बहुत इशू हुआ, एवरेज स्कोर में बहुत सारा गैप स्टार्ट हुआ। यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक शिफ्ट का एवरेज स्कोर 90 का राउंड चला गया और एक शिफ्ट का एवरेज स्कोर यहाँ पे 55 का राउंड आ गया। तो समझ रहे हो ना ये गैप किस वजह से क्रिएट हुआ, क्योंकि वो कुछ कैंडिडेट्स के जो है डबल सेशन के मार्क्स ऐड कर दिए गए, जिसकी वजह से है यूनिवर्सली यहाँ पर डिकोडेड होकर आपके जो टोटल एवरेज मार्क्स है उसको यहाँ पर इंपैक्ट कर देता है, ठीक है।
तो पहले जो रैंक आईक्यू ने क्या किया यहाँ पर कि शुरू के 1000 कैंडिडेट जिनको उन्होंने फाइंड आउट कर लिया कि हाँ भाई ये वैसे बंदे हैं जिनके हमने डबल सेशन के मार्क्स ऐड कर लिए थे, उनको रैंक आईक्यू ने रिमूव करके, एक्चुअली उनका पूरा डिटेल्स रिमूव नहीं किया, सिर्फ सेशन वन को रिमूव करके सेशन टू के मार्क्स को ऐड कर लिया। उसके बाद क्या हुआ, काफी कैंडिडेट्स के रैंक में बहुत सारा चेंजेस आप लोग को देखने को मिला होगा, ये उस वजह से हुआ। लेकिन अभी जो लेटेस्ट गड़बड़ी यहाँ पर ये आ रही है कि सिक्सटीन थाउजेंड मतलब जो सेवनटीन थाउजेंड था उसमें से एक थाउजेंड को वन थाउजेंड को इन्होंने ठीक कर दिया, लेकिन जो रेस्ट आपका सिक्सटीन थाउजेंड है उनको ये लोग इवेल्युएट नहीं कर पा रहे। अब रैंक आईक्यू का ऐसा कहना है कि वो डाटा वो लोग फाइंड आउट नहीं कर पा रहे कि कौन से ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिनके उन्होंने डबल सेशन माने दोनों सेशन के मार्क्स ऐड कर दिए हैं यहाँ पर। बट हाँ, एक चीज मैं क्लियर कर देता हूँ कि जो कैंडिडेट्स हैं उनके सिक्सटीन थाउजेंड कैंडिडेट्स हैं उनके मार्क्स तो यहाँ पे एडेड है, बट आप लोग चेक करोगे रैंक आईक्यू ने अभी कल परसों में एक लिस्ट दिया था, पीडीएफ शेयर किया था, जिसमें उन्होंने टॉपर्स वगैरह के average, shift average, normalise score वो सारे कुछ वहाँ पे दिए हुए थे। तो एक दो बंदे ऐसे मुझे दिखे हैं जिनके मार्क्स 148 रॉ स्कोर थे, ठीक है। तो आप लोग कॉमन सी बात है, आप लोग ये अंदाजा लगा लो कि डेढ़ सौ में 148 रॉ स्कोर कभी भी नहीं आता। अगर आप लोग 48 क्वेश्चन भी सही करते हो, ठीक है, तो भी आपका 48 या 144 होता है, ठीक है। उनचास भी सॉल्व कर लो एक सौ सैंतालीस हो जाएगा, लेकिन 148 नहीं होने वाला किसी भी कीमत पे, चाहे आप नेगेटिव मार्किंग भी वहां पे क्यों ना कर लेते हो, ठीक है। तो जाहिर सी बात है, साफ साफ दिख रहा है दोस्तों यहाँ पर कि यहाँ पे गड़बड़ी है। अब कितने कैंडिडेट से गड़बड़ी है वो रैंक आईक्यू यहाँ पर जो है प्योरली यहाँ पर फाइंड आउट नहीं कर पा रहा। उसने क्लैरिफिकेशन दे दिया भाई मेरे से फाइंड आउट नहीं हो पा रहा है। तो ये क्या इंपैक्ट क्रिएट कर सकता है ये आप लोग समझ लो, ठीक है। बट साफ साफ सी बात है, रैंक आईक्यू का यही झमेला है। बट फिर भी आप लोग को यही बोलूंगा नाइन्टी परसेंट एक्यूरेट है रैंक आईक्यू। रैंक आईक्यू बहुत अच्छी डिटेल्स दे रहा है, आप लोग समझ के चलो कि जो आपके अभी यहाँ पर शो कर रहे हैं डिटेल्स, ठीक है, वो 90% एक्यूरेट है, 10% का यहाँ पे घपला है। आप लोग रैंक मित्रा पे चेक कर सकते हो, रैंक मित्रा भी मोस्ट प्रोबेबली 90% का अराउंड एक्यूरेसी रैंक मित्रा भी शो कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। और जो फाइनल रिजल्ट है उसमें भी फ्रैक्शन आपको 1.3, 1.2 ये सब के अराउंड रैंक में आप लोगों को देखने को मिलेगी। उस हिसाब से आप लोग कैलकुलेट कर लेना, समझ में आ जाएगा कि हाँ आप लोग का रिजल्ट बन रहा है या नहीं बन रहा है, ठीक है, सीट के अकॉर्डिंग। अब बात कर लेते हैं कि सर कट ऑफ क्या 140 प्लस चला जाएगा। देखिए अगर सेशन वन का कट ऑफ नहीं बता, मैं एक चीज क्लियर कर देता हूं, अगर session one qualifying in nature रह गया, यानी कि 36 नंबर पे ही अगर कैंडिडेट्स को आगे क्वालिफाई करवा दिया गया, तो मैक्सिमम कैंडिडेट्स यहाँ पर जो है क्वालिफाई कर जाएंगे सेशन टू के लिए। अब जब मैक्सिमम कैंडिडेट सेशन टू के लिए क्वालिफाई करेंगे तो जाहिर सी बात है यहाँ पे कट ऑफ को बहुत इंपैक्ट करेगा, ठीक है। बट ये मेरा कहना आपको क्लियर कर दूं कि वन प्लस हर जोन का फिर नहीं जाएगा, फिर एक आध जोन ऐसे होंगे, ठीक है, जिसमें आपको वन प्लस देखने को मिल सकता है, मे बी, मैं फिर भी अश्योर्ड नहीं आपको कहूंगा, ये normalise score may be one plus दिख सकता है, बट मोस्ट प्रोबेबली जितने भी जोन्स है ना दोस्तों उसका कट ऑफ आपके 130, 128, 125 ऐसे ही रहने वाला है। स्पेशली साउथ जोन के कट ऑफ बहुत कम जाएंगे, मतलब इतना जाएंगे कि आप लोग आराम से एक सीट वहां पर सिक्योर कर सकते हो। 122, 123, 124 का राउंड अगर आप लोग स्कोर करोगे तो एक सीट आप लोग को आराम से मिल जाएगा। बट मैं चाहता हूं यहाँ पर कि सेशन वन का कट ऑफ प्रिपेयर हो, जिस वजह से क्या होता है कि आपको यहाँ पे क्राउड, अनवांटेड जो क्राउड है उसको रिमूव करने का यहाँ मिलेगा। और ऑब्वियसली देखिए मेरे चाहने से कुछ नहीं होता, मैं चाहता हूँ कि सबको जॉब मिले। ऑब्वियसली गवर्नमेंट कुछ ऐसा क्रिएट कर दे जिससे सबको जॉब मिल जाए भाई, बहुत सारे यहाँ पे बेरोजगार यहाँ पे कैंडिडेट्स बैठे हुए हैं, सबको मिल जाए भाई जॉब, ठीक है। तो एसएससी कुछ ना कुछ प्लानिंग ज़रूर करेगी उसके बारे में। अब देखिए आगे क्या होता है क्या नहीं होता वो तो रिजल्ट आने पे क्लियर हो पाएगा, बट फिलहाल आप लोग ये सब समझ के चलो। तो उम्मीद है ये चीज़ क्लियर हो गया होगा और सारे जितने भी डाउट्स है वो मैंने आपके क्लियर कर दिए। और कोई भी इसके रिगार्डिंग कोई डाउट रहेगी नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आप लोग को रिप्लाई जरूर करूंगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।